इसे काठमांडू से आचार्य प्रद्युम्न पांडे ने पूछा है, Synergic Homeopathy क्या है? पहले जानते हैं कि Homeopathy का प्रवर्तन किसने किया। जर्मनी के एक प्रसिद्ध डॉक्टर थे सैमुअल हनेमान। वे वहाँ के प्रसिद्ध एलोपैथिक डॉक्टर थे, लेकिन उनकी लड़की बीमार पड़ी तो कई प्रकार की एलोपैथिक चिकित्सा करने के बाद भी वो बच्ची आ, वो उसकी मृत्यु हो गई और उनको बड़ी ठेस लगी कि क्या कोई ऐसी चिकित्सा पद्धति हम आविष्कृत कर सकते हैं जो प्रभावी हो। और इस तरह करीब करीब सात वर्ष तक वो खोज करते रहे और फिर उन्होंने Homeopathy के सिद्धांत विकसित किए, Homeopathy की खोज की। और ये करीब 1755 में इनका जन्म हुआ था और 1843 ईस्वी तक वे धरती पर जीवित थे। और मैं तो इनको श्रद्धा से, प्यार से, सम्मान से महर्षि हनुमान कहता हूँ, क्योंकि इनकी खोज मानवता के लिए इतनी ज़्यादा लाभदायक है, इतनी ज़्यादा उपयोगी है कि इनकी खोज एक महर्षि की खोज से कम नहीं है। तो जो इन्होंने खोज की और वे जो सिद्धांत निर्मित किए Homeopathy के, तो Homeopathy के तीन मुख्य सिद्धांत हैं जिसको जानना ज़रूरी है। जो पहला सिद्धांत है, जो जिसकी खोज हनुमान ने की, उसका नाम है law of similia. Law of similia क्या है, जिसको आयुर्वेद में कहते हैं विषस्य विषम औषधम, विष ही विष की दवा है। अर्थात रोग कारक पदार्थ में उस रोग के इलाज की क्षमता छिपी है। अर्थात कि मान लो एक सिनकोना करके जड़ी आती है जिसको चाइना भी कहते हैं, अगर तुम तीस दिन तक चाइना का सेवन अगर कर लेते हो तो मलेरिया बुखार जैसे सिम्टम हो जाते हैं, मलेरिया बुखार जैसे बुखार आने जाने लगते हैं। तो हनुमान का निष्कर्ष था कि तब अगर सिनकोना की सूक्ष्म मात्रा मलेरिया के रोगी को दी जाए तो उसका मलेरिया ठीक हो जाएगा। ऐसे ही उन्होंने लगभग तीस दवाओं का आविष्कार किया कि तीस दिन तक एक एक दवा का जो पदार्थ था उस पदार्थ का उन्होंने सेवन किया और अपने भी सेवन किया, कुछ जर्मनी के युवकों का आह्वान किया, उन लोगों वे वे लोग भी इस प्रयोग में शामिल हुए और इस तरह क्या सिम्टम डेवलप कर रहे हैं, क्या लक्षण डेवलप कर रहे हैं, उसको बड़ा केयरफुली नोट किया गया और अधिकतर लोगों में समान जो सिम्टम है उसके आधार पर खोजी कि इस दवा का व्यवहार किस बीमारी में या किन किन लक्षणों में या समान लक्षणों में किया जा सकता है। तो ये है लॉ ऑफ सिमिलिया कि जिस कि जिस किसी भी पदार्थ में जो भी उसको खाने से लक्षण प्रकट होते हैं, ऐसे लक्षण वाले रोग की का इलाज उससे किया जा सकता है। दूसरा जो सिद्धांत उन्होंने डेवलप किया उसका नाम है law of potency. Law of potency का मतलब क्या हुआ कि दवा की सूक्ष्म और शक्तिकृत खुराक वो ज़्यादा प्रभावशाली होती है। अर्थात कोई जैसे आयुर्वेद में भी देखोगे थोड़ा बहुत इसका इस्तेमाल होता है। दवा को एक आयुर्वेदिक डॉक्टर जो है वो बहुत घोंटता है, उस घोटने में ही वो दवा शक्तिशाली होती चली जाती है। तो इनका है कि उसकी सूक्ष्म मात्रा, जैसे पोटेंसी का क्या मतलब हुआ, जैसे मान लो आर्सेनिक की दवा बनानी है, पोटेंसी दवा बनानी है, तो आर्सेनिक एल्ब का एक ग्राम लिया जाएगा और निन्यानवे ग्राम अल्कोहल और उसको चालीस बार हिलाया जाएगा। तो इससे वन सी, सी मतलब हंड्रेड, वन सी दवा बनेगी। अब वन सी का फिर एक ग्राम लो, फिर निन्यानवे ग्राम अल्कोहल मिलाकर उसको चालीस बार अगर हिलाते हो तो इस तरह से आर्सेनिक टू सी बनेगी। ऐसे ही करते करते आर्सेनिक थर्टी सी जब दवा बनती है तो उसका इस्तेमाल किया जाता है। फिर आर्सेनिक टू हंड्रेड सी उसका इस्तेमाल वो और पावरफुल होता है, और फिर आर्सेनिक वन एम वन थाउजेंड वो और भी ज़्यादा पावरफुल होता है। तो ये सिद्धांत कहता है कि इसकी दवा की जितनी सूक्ष्म मात्रा होगी और फिर शक्तिकृत अर्थात डायमेटाइजेशन उसको किया जाता है कि उसका डायनामिक फोर्स ताकि बढ़ बढ़ता चला जाए। तो ये जैसे अल्कोहल में हमने उदाहरण दिया, ऐसी मान लो एक ग्राम आर्सेनिक में अगर सौ ग्राम शुगर ऑफ मिल्क मिलाकर उसको चालीस बार घोंटा जाए तो आर्सेनिक वन सी बन जाएगी। तो शुगर ऑफ मिल्क के इस्तेमाल से भी दवा बनती है। तो ये है लॉ ऑफ पोटेंसी। और जो तीसरा लॉ है वो है लॉ ऑफ सिंगुलर, अर्थात एक साथ एक ही दवा का प्रयोग होना चाहिए वरना प्राण ऊर्जा भ्रमित हो जाएगी। तो इसको लॉ ऑफ सिंगुलर, एक साथ दो दवाएं नहीं देना चाहिए, ऐसा हनुमान का कहना था। तो इसकी आओ पहले तीनों ला की हम समीक्षा करते हैं कि ये कहाँ तक ठीक है। तो ये जो प्रथम दो सिद्धांत हैं, लॉ ऑफ सिमिलिया और लॉ ऑफ पोटेंसी, ये तो बिल्कुल ही ठीक प्रतीत होते हैं और समय के अनुसार जो इतनी दवाएं बनी और उन दवाओं का इस्तेमाल हो रहा है और इन दवाओं से कई लोगों को लाभ होता है, कई लोग इससे स्वस्थ हो रहे हैं। तो ये ठीक है, लेकिन जो तीसरा सिद्धांत है law of singu law of singular, इसमें कुछ खामी लगती है। ऐसा लगता है कि ये सिद्धांत उतना उचित नहीं है। आ, क्यों नहीं उचित है? क्योंकि ये प्राण ऊर्जा, जैसे हम सोचते हैं, हनुमान ऑर्गेनन में कहा है कि वाइटल फोर्स कंफ्यूज हो जाएगा, तो ऐसा लगता नहीं है कि अगर दो दवा एक साथ दी जाए तो प्राण ऊर्जा कंफ्यूज हो जाएगा। क्योंकि जैसे मान लो कि हम भात खाते हैं, दाल खाते हैं, सब्जी खाते हैं, लेकिन प्राण ऊर्जा तो कंफ्यूज नहीं होता, वो भात से या चावल से वो कार्बोहाइड्रेट ले लेता है, दाल से वो प्रोटीन ले लेता है, सब्जी से वो विटामिन्स ले लेता है। तो ऐसा तो नहीं कि भात दाल सब्जी खाने में वो प्राण ऊर्जा कंफ्यूज हो गया। तो प्राण ऊर्जा बहुत इंटेलिजेंट है, जिस खाद्य पदार्थ से, जिस दवा से जो लेना चाहिए वो निश्चित से वो चुन लेता है। दूसरी बात कि एक दवा चुनना ये बहुत ही कठिन काम है। किसी भी एक एक व्यक्ति के कई रोग होते हैं और उस रोग के अनुसार कई प्रकार के उसके सिम्टम होते हैं, और सारे सिम्टम्स या सारे रोगों के लिए एक दवा चुनना ये बड़ा कष्ट साध्य है। पहली तो बात है कि Homeopathy में पाँच हज़ार दवाएं हैं, तो पाँच हज़ार दवा में से एक सही दवा चुनना अपने आप में ये मैराथन काम है। क्या ये संभव है? इसलिए अगर दस डॉक्टर के पास एक पेशेंट अगर जाएगा तो तुम देखो दस डॉक्टर जो दवा चुनेगा तो उसमें देखो कि दसों अलग अलग दवा चुन रहे हैं, तो फिर कौन सी दवा सही है? और फिर एक दवा एक महीने तक दो और उसका परिणाम आता है कि नहीं आता है, और फिर पता चला कि नहीं वो तो गलत दवा थी, तो फिर दूसरी दवा दो। कौन जीता है तेरे जुल्फ़ के सर होने तक, फिर तो दवा बदलते रहो अंदाज से। तो ये जो है एक दवा चुनना बड़ा कठिन काम है। और तीसरी ओर जो बीमारी है, आजकल बीमारी का डायग्नोसिस का जो साइंस है वो इतना डेवलप हो गया है कि किसी व्यक्ति को क्या बीमारी है और ये पता करना बड़ा आसान हो गया है। तो क्यों नहीं ये जो वैज्ञानिक डेवलपमेंट है इसका हम लाभ उठाएं और बीमारी के अनुसार अगर हम दवा बना लेते हैं तो किसी भी डॉक्टर के लिए आजकल बड़ा आसान है। इतने टेस्ट होते हैं कि इसको टाइफाइड है, इसको मलेरिया है, इसको एक्जिमा की बीमारी, इसको अर्थराइटिस है, इसको गाउट है। तो बड़े आसानी से हम बीमारी की डायग्नोसिस कर सकते हैं और बीमारी के अनुसार अगर हम दवा बना लें, बीमारी के अनुसार हम अगर दवा जो कई मेडिसिन्स को मिला करके दवा बना लेते हैं तो ये इलाज करना बड़ा आसान हो जाता है। और इसीलिए इस आधार पर बहुत सारे लोग सामने आए, जैसे बनर्जी प्रोटोकॉल्स जो मिहिजाम डिस्पेंसरी है, उन्होंने बीमारी के अनुसार दवा का प्रोटोकॉल बनाया कि ये तीन दवाएं, चार दवाएं मिल करके इन द, इस बीमारी का इलाज होगा। वे लोग बड़े सफल हैं। मिहिजाम डिस्पेंसरी जहाँ भी देखोगे खूब भीड़ है और खूब लोग उससे स्वस्थ होते हैं। उसी तरह जर्मनी के डॉक्टर रेक्विग, उन्होंने करीब अस्सी पचासी ऐसे कॉम्बिनेशन दवाओं को बनाए, रोग के अनुसार बनाए, जो लाखों करोड़ों लोग आज दुनिया में उससे स्वस्थ हो रहे हैं। उसी तरह से कई Homeopathy कम कंपनियां हैं दवाओं की, जैसे श्वाबे हैं, उसने कई कॉम्बिनेशंस बनाए हैं रोग के अनुसार और उनका खूब लाभ लोग ले रहे हैं। ऐसे एस बी एल है भारतवर्ष में, कई ऐसे कॉम्बिनेशंस बनाए हैं रोग के अनुसार जिससे लोग लाभान्वित हो रहे हैं। तो निश्चित रूप से जो दवाओं का कॉम्बिनेशन है वो रोग के अनुसार जो बना है अब तक, उससे कई लोग लाभान्वित हो रहे हैं, ये हम व्यावहारिक रूप से देख रहे हैं। तो इसी तरह से जो Synergic Homeopathy की जो खोज हुई वो 2010 में मेरे द्वारा इसकी खोज हुई और इसका जो सिद्धांत है, जो Homeopathy सिद्धांत का जो प्रथम दो सिद्धांत है वो तो है ही, लेकिन तीसरे सिद्धांत को यहाँ चेंज किया गया है। जैसे पहला सिद्धांत है लॉ ऑफ सिमिलिया, जो क्लासिक Homeopathy में भी है। दूसरा सिद्धांत है लॉ ऑफ पोटेंसी, ये भी क्लासिक Homeopathy में है। लेकिन तीसरा सिद्धांत जो लॉ ऑफ सिंगुलर था, उसकी जगह लॉ ऑफ सिनर्जी किया गया है। लॉ ऑफ सिनर्जी का मतलब ये हुआ कि जो रोग के अनुसार दवा के जो कॉम्बिनेशंस हैं वे प्रयोग में आ सकते हैं। जैसे एक दवा, एक एक रोग है, कोई एक रोग है, मान लो मान लो बुखार है तो फीवर है, तो फीवर के कई कारण हो सकते हैं। जैसे मान लो धूप से आए हो और फीवर है तो ग्लोनाइन है, बेलाडोना है, ब्राइनिया है, ये, ये काम करेगा। उस तरह से मान लो कि कोई फूड पॉइजनिंग हो गई है, उससे अगर फीवर हो गया तो आर्सेनिक काम आएगा। तो फीवर में जो जो दवाएं इस तरह लगती है, मान लो पंद्रह दवाएं लगती हैं, उन पंद्रहों दवाओं को कंबाइंड करके एक फीवर ड्रॉप बनाया जा सकता है। उसी तरह डायरिया है तो डायरिया में कई दवाएं काम आती हैं। जैसे सिम्टम अनुसार कभी सिनकोना आएगा, कभी पोडोफाइलम आएगा, कभी मर्कसोल आएगा, कभी नक्स भूमिका आएगा। तो डायरिया में जो जो दवाएं लगती है उसकी दवा चुनने की जगह अगर सीधे दस पंद्रह दवाओं का जो डायरिया में इस्तेमाल होता है, तो जो अगर तुम लेते हो तो जो दवा तुम्हारे काम की होगी वो प्राण ऊर्जा उसको चुन लेगी और उससे तुम स्वस्थ हो जाओगे। तो इस तरह से रोग के अनुसार दवा के कॉम्बिनेशंस प्रयोग में आ सकते हैं। और कई उसमें क्या, जैसे आ, हम लोगों ने करीब 500 रोगों के अनुसार कॉम्बिनेशंस बनाए हुए हैं। जैसे डॉक्टर रिक्विक का कहा कि वो पचासी रोगों का उन्होंने कॉम्बिनेशन बनाया हुआ है। तो इस तरह से ये कई रोगों के कॉम्बिनेशन बनाए जा सकते हैं। और बीमारी का डायग्नोसिस जब हो जाता है, उस बीमारी की वो दवा, वो कॉम्बिनेशन दे दिया जाए तो वो रोग ठीक हो जाते हैं और जो लक्षण है वो विदा हो जाते हैं। तो एक, एक बात है और एक और भी बात है कि एक साथ एक आदमी को कई बीमारी होती है, तो कई बीमारियों के कॉम्बिनेशन भी आपस में मिलाए जा सकते हैं। जैसे मान लो दस रोग है तो दस रोग का दस अलग-अलग कॉम्बिनेशन लेने की जगह उन दसों दवाओं को भी आपस में मिला सकते हो और एक व्यक्ति के लिए एक ही कॉम्बिनेशन तैयार किया जा सकता है और वो व्यक्ति वो कॉम्बिनेशन लेता है और वो स्वस्थ हो जाता है। तो इसमें ये भी सुविधा है। और एक और बात है कि लक्षण के अनुसार भी अगर कोई दवा आती है तो साथ में उसको भी दो, रोकता कौन है। अगर मान लो है कि फूड पॉइजनिंग हो गया है तो फूड पॉइजनिंग ड्रॉप भी दे दो और साथ में तुमको लगता है कि नहीं ये सिम्टम बहुत जल्दी जल्दी प्यास लगती है, एक दो घूंट पानी पी करके गला तर करने की प्रवृत्ति है, तो आर्सेनिक एल्ब दे दो, क्योंकि आर्सेनिक एल्ब से ये सिम्टम मिलता जुलता है। तो साथ में कॉम्बिनेशन के साथ में लक्षण के अनुसार भी दवा दी जा सकती है। एक और इसका लाभ क्या है कि साथ में मदर टिंचर भी दिया जा सकता है। कई मामले में जैसे मान लो ब्लीडिंग हो रही है, लेडीज़ को अक्सर ब्लीडिंग हो जाती है, तो ज़्यादा अगर होती है तो हेमामेलिस क्यू दे दो और देखोगे कि ब्लीडिंग ठीक हो जाती है। तो साथ में आप मदर टिंचर बिल्कुल दे सकते हो। उसी तरह से बायोकेमिक्स है, बायोकेमिक के भी बड़े फ़ायदे हैं, बायोकेमिक दिया जा सकता है, साथ में एलोपैथी भी दिया जा सकता है, आयुर्वेदिक दवाएं भी दी जा सकती हैं, हाँ थोड़े अंतराल पर दिया जाना चाहिए। तो Synergic Homeopathy का ये बहुत बड़ा फ़ायदा है कि दूसरी पैथी की दवाएं भी दी जा सकती हैं साथ में, जबकि सिंगुलर लाभ सिंगुलर के अनुसार एक ही दवा दे सकते हो, तो साथ में मदर टिंचर नहीं दे सकते, बायोकेमिक नहीं दे सकते, तो ये भी एक असुविधा हो जाती है इससे। तो इस तरह से अगर Synergic Homeopathy का इस्तेमाल किया जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लाभ होगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग बीमारियों से ठीक हो सकते हैं। तो आज मुरथल सहित देश के कई भागों में Synergic होम्योपैथिक क्लिनिक काम कर रहे हैं और वे सब लोग सारे सारे डॉक्टर्स मेरे संपर्क में करीब करीब हैं और हमें फीडबैक देते हैं कि कितने चमत्कारिक रूप से ये Synergic Homeopathy काम करती है। नॉलेज।